जय हिंद है Jharkhand बोर्ड क्लास टेन यानी कि मैट्रिक के छात्रों के बोर्ड एग्जाम 2024 का गृह विज्ञान या फिर होम साइंस का प्रश्न पत्र जिसका एग्जाम आज हुआ है। और बच्चों मैं आज इस वीडियो के माध्यम से इसमें दिए गए सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर एक एक करके आपसे छात्रों को बताऊंगा। तो बच्चों चलिए आप लोग तैयार हो जाइए और सीरियल नंबर एक से लेकर के पच्चीस तक के सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर को मिलाना शुरू कीजिए और देख लीजिए कि पच्चीस में से आपने कितने प्रश्नों का सही जवाब दे करके आया है और कितने प्रश्नों का गलत जवाब दिया है। और बच्चों यहाँ पर आपके लिए पहला प्रश्न पूछा गया था कि शिशु का मानसिक विकास निर्भर करता है किस पर? स्वादिष्ट भोजन पर, उत्तम परिवेश पर, या स्नान पर, या फिर खेल पर। तो बच्चों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा हमारे अनुसार ऑप्शन नंबर बी, उत्तम परिवेश पर। लेकिन हम लोग देख रहे हैं गूगल पर कहीं कहीं पर खेल पर भी मिल रहा है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा आप लोग भी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो दूसरा प्रश्न पूछा गया है वह कि पोषण मानव जीवन की आवश्यकता है, कैसी आवश्यकता है? तो प्राथमिक आवश्यकता है, यानी कि इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये। बच्चों इस तरह से हम लोगों ने दूसरे प्रश्न के उत्तर को मिला लिया। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो तीसरा प्रश्न पूछा गया है वह कि संतुलित आहार न ग्रहण करने से क्या प्रभाव पड़ता है। और यहाँ पर ऑप्शन दिया गया ए में शारीरिक शक्ति की क्षीणता, बी में भार में कमी, सी में कमजोरी और डी इनमें से सभी। तो बच्चों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। इसका बच्चों आपका जो अगला यानी कि चौथा प्रश्न पूछा गया है वह कि आहार योजना से बचत होती है किसकी? तो यहाँ जो हम लोग ऑप्शन देख रहे हैं समय, ऊर्जा, ईंधन, इनमें से सभी। तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो पांचवा प्रश्न पूछा गया है वह कि किस रोग में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाती है। और यहाँ पर ऑप्शन दिया गया था रतौंधी, घेंगा, स्कर्वी और एनीमिया। तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, एनीमिया। इसका बच्चों आपका जो छठा प्रश्न पूछा गया था वह कि भोजन को बचाना चाहिए किससे? मक्खियों से, धूप से, हवा से या जल से। तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये, मक्खियों से। भोजन को मक्खियों से बचाना चाहिए ताकि वो प्रदूषित ना हो जाए। इसका बच्चों आपका जो सातवां प्रश्न पूछा गया है वह कि कीटनाशक दवाइयों का कुप्रभाव दूर करने के लिए सामग्री को अच्छी तरह से चाहिए क्या करना चाहिए? पकाना चाहिए, धोना चाहिए, सजाना चाहिए या रखना चाहिए। तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, धोना चाहिए। यानी कि जो कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव किया हुआ अगर कोई भी फल, सब्जी या कुछ भी है तो उसको धोने से उसमें जो आपका कीटनाशक का प्रभाव होता है वो प्रभाव कम हो जाता है। तो इसका सही उत्तर हो गया आपका ऑप्शन नंबर बी। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो आठवां प्रश्न पूछा गया है वह है कि छीली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है। तो बच्चों इससे क्या, इसका सही उत्तर क्या होगा आपका? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, विटामिन। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया है कि मानव निर्मित तंतु कहलाता है, क्या कहलाता है? तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, रेयान।
इसके बाद बच्चों आपका जो दसवां प्रश्न पूछा गया वह है कि धुलाई के लिए किस प्रकार का जल उत्तम होता है? तो मृदु जल, यानी कि ऑप्शन नंबर ये सही होगा। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो ग्यारहवां प्रश्न पूछा गया है कि कलप का मुख्य रूप से प्रयोग किया जाता है किसमें? ऊनी वस्त्रों पर, रेशमी वस्त्रों पर, सूती वस्त्रों पर या कृत्रिम वस्त्रों पर? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, रेशमी वस्त्रों पर। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो बारहवां प्रश्न पूछा गया है वह है कि वसा में कौन सा विटामिन घुलनशील नहीं है? तो बच्चों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये जो देख रहे हैं विटामिन बी। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो तेरहवां प्रश्न पूछा गया कि विटामिन ए का उत्तम स्रोत क्या है? तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये दूध। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो चौदहवां प्रश्न पूछा गया है वह कि शरीर निर्माण में सहायक है कौन? विटामिन, प्रोटीन, वसा या कार्बोहाइड्रेट? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी प्रोटीन। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका पंद्रहवां प्रश्न पूछा गया है कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत उपभोक्ताओं को क्या क्या अधिकार दिए गए हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन हम लोग देख रहे हैं दिया हुआ है चयन का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार और डी में दिया गया इनमें से सभी, और इसका सही उत्तर यही होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि सोलहवां प्रश्न पूछा गया है वह कि खेल से बच्चों का विकास होता है किसका? शारीरिक, मानसिक, ये तथा बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ए तथा बी दोनों। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो सत्रहवां प्रश्न पूछा गया है वह है कि पारिवारिक आय तथा परिवार के सदस्यों की संख्या पर आधारित होता है क्या? आहार योजना, आहार प्रबंधन, आधारीय पर आहार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका जो सही उत्तर होगा, इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये आहार योजना। लेकिन गूगल में हम लोग देख रहे हैं कहीं कहीं पर आपका ऑप्शन नंबर बी भी मिल रहा है, आहार प्रबंधन। तो बच्चों इसका सही उत्तर क्या होगा आप लोग कॉमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया है कि दूध में कौन से पोषक तत्व की कमी पाई जाती है? तो बच्चों यहाँ जो हम लोग देख रहे हैं विटामिन सी है, विटामिन बी, वसा, कैल्शियम। तो इसमें जो हम लोग देख रहे हैं ये विटामिन सी जो है ये दूध में नहीं पाया जाता है। तो इस तरह से हम लोगों ने 18 प्रश्नों के उत्तर को मिलाया। इसके बाद बच्चों आपका अगला प्रश्न पूछा गया कि किस महीने में बच्चा बिना सहारे खड़ा हो सकता है? तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा 9 से लेकर के 12 महीने में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही है। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया यानी कि बीसवां प्रश्न पूछा गया है वह कि अति शीघ्र ऊर्जा देने वाला भोजन है क्या? अंडा, ग्लूकोज, विटामिन या तेल? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी ग्लूकोज। हम लोग देखते हैं कि जो लोग खेलते हैं मैदान में तो खेल के दौरान अगर थक गए तो उसको जो ग्लूकोज दिया जाता है ताकि उसको जल्दी से ऊर्जा मिल जाए। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया है वह कि जल शरीर के तापक्रम को करता है, नियंत्रित करता है, गर्म करता है, नष्ट करता है या बढ़ाता है।
तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये, नियंत्रित करता है। इसका बच्चों आपका जो 22वां प्रश्न पूछा गया है वह है कि ज्यादा ऊष्मा और शक्ति प्रदान करने वाला पदार्थ है कौन? वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट या कैल्शियम? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, कार्बोहाइड्रेट, जो चावल या फिर आलू इत्यादि में बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया था कि पारिवारिक बजट होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? घाटे का, संतुलित, बचत का या असंतुलित? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बचत का होना चाहिए। यानी कि परिवार में हम लोग जो बजट बनाते हैं कि किसमें कितना खर्च करना है, तो खर्च करने के बाद कुछ बच जाए ऐसा बजट बनाना चाहिए। तो इस तरह से हम लोगों ने 23वें प्रश्न के उत्तर को मिला लिया। इसके बाद बच्चों आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया कि विटामिन डी की प्राप्ति का प्राकृतिक साधन क्या है? तो ये आपका सूर्य का प्रकाश, सूर्य के प्रकाश से विटामिन डी प्राप्त होता है। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो होम साइंस का जो अंतिम प्रश्न है यानी कि 25वां प्रश्न जो पूछा गया था वह है कि विटामिन ए घुलनशील है किसमें? जल में, वसा में, सिरका में या नींबू के रस में? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, वसा में। ये जो विटामिन ए है ये वसा में घुलनशील है। तो बच्चों इस तरह से हम लोगों ने आज इस वीडियो में आपसे झारखंड बोर्ड के क्लास 10 के छात्रों के आज हुए होम साइंस के सभी पच्चीसों ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर को मिला लिया। बच्चों आप लोगों का 25 में से कितने प्रश्नों का उत्तर सही गया था या फिर जानते थे, आप लोग कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। और बच्चों ठीक इसी तरह से आपका जो जो एग्जाम होगा उसके उत्तर को इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपसे छात्रों को प्रत्येक दिन उपलब्ध कराऊंगा। इसीलिए बच्चों आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपसे छात्रों तक तुरंत के तुरंत पहुंच जाए। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा ताकि बाकी लोग भी इसके आंसर की को मिला सके। तो दोस्तों फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय झारखंड, जोहार Jharkhand। Thank you, best of luck. आप लोग बोर्ड एग्जाम में बहुत ही अच्छे ढंग से लिखिए और फर्स्ट डिवीजन से भी अधिक अंकों से पास होइए। धन्यवाद।